अगर एक फूटर एक फूट से छोटा है तो रखता है। आधो रखता है एक फूट से जो लड़ा है उसको ःघे बापिस पानी पे फीग देता है एंसनान पर एक भी मच्छी नहीं मिल रहे है और इसको मच्छी पर मच्छी मिलते जा रहा है। लेकिन ये कर गया रहा है कि एक फूट से बड़ी मच्छी को फेकता है और एक फूट और एक फूट से छोटी मच्छी को अपने डबे में डालके रखता है ये परेशान इसको एक भी मच्छी नहीं मिल रही और ये मच्छी बड़े-बड़े मच्छी को फेक रहा है बड़ों जो तवा है, प्राइंग पैन है, वो एक फूट का प्राइंग मैन है, इसके लिए मैं मच्छी भी कितने फूट की पखरूंगा, एक फूट की और उससे छोटी, हमाने पुरी जिंदगी ऐसे इस एक फूट के तवे तक रिस्टिक्टर है, गर में तवा एक फूट की, तो मच मच्छी भी, एक फूट की, यह हमारा जिंदगी का प्राप्लम है, अगर दो फूट का मच्छी पखर लो, बीच से काट, काटोगे, तो एक फूट की दो मच्छी बन जाएगी, क्यों छोटी-छोटी मच्छी पकड़ते बेटा है जिंदगी में, वाई और नाट इस परणाइम को, इस को ब्रेक करना है, अपने आपको कभी कमजोर ने समझना, मुझे अभी भी याद है, it will very much connect with that thing, रवितना बैगर, what a wonderful poem, it will go into you, the poem is nothing else but, जब सूरज दूब रहा था, सूरज शान को जब दूब रहा था, उसने एक सवाल पूछा, सूरज जब दूब को एक सवाल पूछा, who will take up my work, ask the setting sun, none have the answer in this whole silent world, who will take up my work, मेरे बात, रात को जब में डूब गूगा, शान को, सूमिया कोन करेगा, ऐसा सवाल शूरज ने, सभी लोगो से पूछा, who will take up my work, ask the setting sun, none have the answer in this whole silent world, सभी पेड़ पशुन, मनुष्या